जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग ntpc कंपनी के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी ने हाल ही में अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं और साथ ही dividend देने की भी बात की है। तो हम लोग ntpc के dividend के बारे में जानेंगे कि dividend कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा और इसके अलावा इसने जो क्वार्टर थ्री के नतीजे जारी किए हैं उस पर भी चर्चा होगी। नतीजे बेहद अच्छे आए हैं, यह सभी निवेशकों के लिए अच्छी खबर है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ntpc जो कंपनी है पावर सेक्टर की एक लार्ज कैप कंपनी है। यह धीरे धीरे चलने वाला स्टॉक है, अर्थात इसका शेयर प्राइस काफ़ी धीरे धीरे बढ़ता है क्योंकि ये सरकारी कंपनी है और सरकारी कंपनियों का शेयर प्राइस धीरे धीरे ही बढ़ता है। लेकिन फिर भी लोग इसे अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं क्योंकि कंपनी साल में दो बार dividend देती ही देती है। अगर मार्केट कैप की बात करें तो इसका मार्केट कैप है एक लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ अड़सठ करोड़ रुपया। मार्केट कैप के लिहाज से काफ़ी बड़ी कंपनी है और शेयर प्राइस है एक सौ चालीस रुपया। जिस लिहाज का इसका मार्केट कैप है उसके हिसाब से इसका शेयर प्राइस तो बेहद कम है। हाई लगाया है सिर्फ एक सौ चौवालीस रुपये का। और अभी इसके जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं बेहद अच्छे आए हैं, तो उम्मीद है कि अगले सप्ताह में जब मार्केट ओपन होगा तो यह अपने हाई को तोड़ते हुए नजर आए। अब बात करते हैं इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की। यह उनतीस जनवरी को हुआ था इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग, और इसी मीटिंग में कंपनी ने इंटरिम dividend देने की बात कही है। साथ ही क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे भी जारी किए हैं। तो अब हम लोग dividend के बारे में बात करते हैं। देखिए, कंपनी ने कहा है कि चार रुपया प्रति शेयर dividend देने जा रहा है, अर्थात एक शेयर पर आपको चार रुपये मिलेंगे। फेस वैल्यू दस रुपये के हिसाब से जब आप दस रुपये के फेस वैल्यू पर चार रुपये का dividend कैलकुलेट करेंगे तो करीब करीब चालीस परसेंट आएगा। रिकॉर्ड डेट रखा गया है पाँच फरवरी, यानी कि अगर आपको इस कंपनी का dividend चाहिए तो आपका नाम पाँच फरवरी के पहले तक इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आना चाहिए। और dividend जो है आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा पच्चीस फरवरी के पहले तक। अब अगर कुछ लास्ट पास्ट की इसकी dividend की बात करें तो कंपनी ने पिछली बार आठ सितंबर दो हज़ार इक्कीस को dividend दिया था तीन रुपया पंद्रह पैसा के हिसाब से, यानी कि एक शेयर पर इसने तीन रुपया पंद्रह पैसा dividend दिया था आठ सितंबर दो हज़ार इक्कीस को। और यह कंपनी साल में दो बार तो dividend देती ही देती है। यह सभी शेयर होल्डर्स के लिए, इसके जो शेयर होल्डर है उसके लिए अच्छी बात है। मैंने शुरू में ही बताया कि विशेषकर इस कंपनी को लोग अपने पोर्टफोलियो में सिर्फ dividend लेने के लिए ही रखते हैं। अब हम लोग क्वार्टर थ्री के नतीजों पर चर्चा करते हैं। देखिए, सारे फिगर्स करोड़ में है, सिर्फ अर्निंग पर शेयर को छोड़कर। कंपनी का रेवेन्यू क्वार्टर थ्री में बढ़कर तैंतीस हज़ार सात सौ तिरासी करोड़ हो गया है, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ तैंतीस हज़ार पंचानवे करोड़ था। और अगर पिछले साल के क्वार्टर थ्री की बात करें तो इसमें सिर्फ अट्ठाईस हज़ार तीन सौ सतासी करोड़ ही था। अर्थात ईयरली बेसिस पर भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है और क्वार्टरली बेसिस पर भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसे शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, यह हो गया चार हज़ार छः सौ छब्बीस करोड़ क्वार्टर थ्री में, और यह क्वार्टर टू में सिर्फ तीन हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ था। अगर पिछले साल के क्वार्टर थ्री की बात करें तो तीन हज़ार आठ सौ छिहत्तर करोड़ था। हालांकि ये जो क्वार्टर टू है पिछले साल के क्वार्टर थ्री के मुकाबले इसमें कम प्रॉफिट हुआ था। लेकिन इस बार जो हुआ है ना क्वार्टर थ्री में इसको जो प्रॉफिट हुआ है क्वार्टरली के मुकाबले भी अधिक हुआ है और पिछले साल के जो क्वार्टर थ्री के नतीजे थे उससे भी अधिक प्रॉफिट हुआ है क्वार्टर थ्री में इस साल के। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर बढ़कर चार पॉइंट छः चार रुपया हो गया है, जो कि क्वार्टर टू में तीन पॉइंट सात एक था और पिछले साल तीन पॉइंट आठ एक था। तो ओवरऑल बात यह है कि कंपनी का revenue, profit, earning per share हर एक चीज़ इस क्वार्टर थ्री में बढ़े हैं, पिछले क्वार्टरली और ईयरली जो इसके रिजल्ट हैं उसके मुकाबले बेहतर हुए हैं। इससे यह लगता है कि NTPC कंपनी ग्रोथ कर रही है और फ्यूचर में इससे तो सरकारी कंपनी है और पावर सेक्टर की लार्ज कैप कंपनी है, तो इसमें नो डाउट फ्यूचर इसका काफ़ी ब्राइट होने वाला है। लेकिन रही बात इसके शेयर प्राइस जो काफ़ी धीरे धीरे बढ़ते हैं, तो अब उम्मीद है कि 2022 में यह स्टॉक एक लंबा छलांग लगाने के लिए तैयार है। अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर है तो बेशक होल्ड कीजिए, नहीं है तो एक सही समय देखकर इसको बाई कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के उद्देश्य से। उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।